तो फ्रेंड, यहाँ पर हम बनाएँगे आलू की तरी वाली सब्ज़ी। और यहाँ पर आलू लिए हैं और आलू में मैंने डाला है एक गिलास पानी, उसे प्रेशर कुकर में डालकर और हम प्रेशर कुकर कर देंगे बंद और गैस का फ्लेम कर देंगे ऑन और इसको हम पकने के लिए रख देंगे। एक सीटी आएगी और हम गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ़। तो हमारे आलू इस तरीके से पककर हो चुके हैं रेडी और अब हमें इसका मटेरियल तैयार कर लेना है। यहाँ पर मैंने काटी है धनिया, दो हरी मिर्च और दो टमाटर को काट लिया है। अब मैंने रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई को हम कर लेंगे गरम और जैसे ही हमारा तेल गरम होगा उसमें हम डाल देंगे राई। और यहाँ पे देखिए हमारा जो तेल है वो हो चुका है गरम और राई भी पक चुकी है। इसमें हम डाल देंगे जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालें, कटे हुए टमाटर डालें और इनको भूनें। इसको चलाते हुए भूनें। अभी हम इसमें डालेंगे मसाले ऐड करेंगे। मसालों में ज़्यादा कुछ नहीं, हमें बस हल्दी डालनी है और नमक और धनिया पाउडर बस। ये मैंने डाल दिया धनिया पाउडर, हल्दी और नमक डालकर इसे अच्छे से हम चलाएँगे। और देखिए ये हमारा तड़का जो है वो भून चुका है। अब हमने जो आलू उबाले हैं वो अभी मैं इसमें मैश करके इस तरीके से और वो अब हम इसमें डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। चाहे तो आप इसे सूखा भी इस तरीके से खा सकते हैं चाट की तरह, पर यहाँ हमें खाना है चावल के साथ तो हम इसे पतली बनाएँगे। और यहाँ पे देखिए आप जितने ग्रेवी चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी डालें और इसे पाँच मिनट तक पकाएँ। यहाँ पर मैंने इसको कवर कर दिया, ऊपर से धनिया डालकर। यहाँ पर देखिए हमारी आलू की तरी वाली सब्ज़ी बिना लहसुन और प्याज के बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे हम चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने लिया एक बाउल और बाउल में हम डालेंगे ये सब्ज़ी। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना सब्ज़ी। तो इस तरीके की आप सब्ज़ी अगर आपके पास कोई भी मिक्स करने के लिए सब्ज़ी ना हो तो आप इस तरीके से आलू की सब्ज़ी बना सकते हैं। ये उन लोगों के लिए भी है जो लहसुन प्याज खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते, वो इस सब्ज़ी को बनाकर खाएँ। ये सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। इसमें हमने ज़्यादा मसालों का यूज नहीं किया है।
तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इससे ये होगा जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाएगी। तो वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।